दोस्तों, हम सबकी चाहत होती है हमारे होंठ फटे नहीं, काले ना लगे, नेचुरली गुलाबी बना रहे, बिल्कुल गुलाब की पंखुड़ियों की तरह। लेकिन क्या ऐसा हो पाता है? नहीं हो पाता, क्योंकि हम बहुत सारे केमिकल वाले लिपस्टिक का इस्तेमाल करते हैं, एक या दो बार नहीं बल्कि बार बार। उसके साथ साथ हम अपनी होंठों का केयर बिल्कुल भी नहीं करते हैं, जिसकी वजह से होंठ तो काले होते हैं, उसके साथ साथ फट भी जाते हैं, एक अजीब सा दिखाई देता है हमारे होंठ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बस आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पाँच मिनट वाला रेसिपी, जिसके इस्तेमाल से आपके होंठ काले नहीं होंगे, बिल्कुल गुलाबी लगेंगे, बिल्कुल अच्छी लगेंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर वीडियो आप सबको पसंद आया हो तो एक लाइक करना तो बनता ही है, और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों, इस रेसिपी को तैयार करने के लिए हमें लेनी है सबसे पहली चीज़ जो कि है दानेदार शुगर, यानी कि दानेदार चीनी आपको लेनी है। यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच जितना, आप अपने हिसाब से क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं, कमा भी सकते हैं, बट आप इसको स्टोर करके नहीं रख सकते, इसीलिए आप कम ही बनाएं और यूज़ करके इसको ख़त्म कर दें। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ हमें यहाँ पे लेनी है दानेदार चीनी। आपकी जो चीनी है वो बहुत दानेदार होना चाहिए, बिल्कुल नॉर्मल पाउडर की तरह नहीं होनी चाहिए। तो एक चम्मच जितना मैंने यहाँ पे एक बाउल में निकाल लिया है चीनी। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे एक चम्मच जितना हनी, जैसे कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं। दोस्तों, हनी जो होता है हमारी स्किन को लाइट करता है, ब्राइट करता है, उसके साथ साथ हमारी जो होंठ हैं जो काले पड़ चुके हैं उनको भी ठीक करने में मदद करता है, हमारी लिप को गुलाबी बनाने में बहुत ही हेल्प करता है। उसके साथ साथ जो हमारे लिप फट गए होते हैं उनको हील करने में भी ये मदद करता है। अब तीसरी चीज़ हम यहाँ पे ऐड करेंगे जो कि है नींबू। तो दोस्तों, आप सबको पता ही होगा नींबू के अंदर ब्लीचिंग प्रॉपर्टी भरपूर मात्रा में होता है, जिसकी वजह से अगर हम इसे इस्तेमाल करते हैं तो हमारी लिप जो डार्क पड़ गया है, जो पैचेस आ गए हैं लिप में, उन सबको ये ठीक करेगा, फिर से हमारी जो ओरिजिनल कलर है लिप का वो वापस लाने में मदद करेगा। तो आपको क्या करनी है, एक चम्मच जितना नींबू का जूस ऐड कर लेनी है और इसके जो बीज हैं उनको निकाल लेनी है, बीज के साथ आपको इसको यूज़ नहीं करनी है। लास्ट और फाइनल में हम यहाँ पे ऐड करेंगे जो कि है कोकोनट का ऑयल, नारियल का तेल। आप अगर कोई और ब्रांड का ऑयल यूज़ करते हैं तो आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी आपको ध्यान देना है कि आपकी फेस से भी ज़्यादा सेंसिटिव है आपके लिप, तो वहाँ पे यूज़ करने के लिए अच्छी चीज़ होनी चाहिए। नारियल का तेल जो होता है ये सेफ़ होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे नारियल का तेल का इस्तेमाल किया हुआ है। तो आपको क्या करनी है, नारियल का तेल भी आपको एक चम्मच जितना लेनी है और इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करनी है। मिक्स होना बहुत ही ज़रूरी है, अगर अच्छे से मिक्स नहीं होगा तो ये अच्छे से काम भी नहीं करेगा।
तो आपको अच्छी तरीके से इन सबको मिला लेनी है। आपकी जो टेक्सचर है स्क्रब की इस तरीके का होना चाहिए, जैसे मार्केट वाले स्क्रब वगैरह होते हैं बिल्कुल उसी तरह के इसकी जो टेक्सचर है वैसा ही बनेगा। आपको बहुत ही ज़्यादा रनी नहीं बना लेनी है और बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा नहीं बना लेनी है। अगर आप गाढ़ा बना देते हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है रब करने में, और अगर पतले ही बना देंगे तो वो तो निकल जाएगा, नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों आपको क्या करनी है, जो नींबू हमने स्क्वीज़ किया हुआ था, निचोड़ा हुआ था, उसकी जो पल्प है, छिलके हैं, उसको आपको नहीं फेंकनी है। तो उसके ऊपर आपको डालनी है इस स्क्रब की एक चम्मच जितना आपको डाल लेनी है और उसी नींबू के जो छिलके हैं उसी के थ्रू आपको अपने लिप को ऐसे स्क्रब करनी है, जैसे कि वीडियो में आप देख सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह आपको अपनी लिप में अच्छी तरीके से रब करनी है। दो से तीन मिनट तक आपको रब करनी है। रब करने के बाद आप नॉर्मल वाटर से धो लें। आप इमीडिएटली कोई भी साबुन या फिर कुछ भी यूज़ ना करें। धो लेने के बाद आप कोई भी मॉइस्चराइज़र हुआ, लिप बाम हुआ, कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। इस रेमेडी को आप हफ्ते में दो बार करके देखिए, आपकी जो डार्क लिप की समस्या है वो भी दूर होंगी, आपके लिप पहले से ज़्यादा सॉफ्ट लगने लगेंगे और गुलाबी लगने लगेंगे। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया है, ये होममेड है, आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा।